हलो दोस्तों टेक गुरुजी चैनल पर आप सभी का हर्दिक स्वागत्व अभिनंदन है दोस्तों जैसा की एन्पीसी आईयल आरार साइट जो हमारा नुप्लियर पाउर कारपरेशन आप इंडिया लिम्टेट राजस्थान रावत भाटा का था उसका एकजाम छे तारिक और 11 तारिक को हुआ था तो जो 11 तारिक के एकजाम में फीटर, इलेक्टरिशियन और वेल्डर इत्यादी जो लोगों ने एकजाम दिया है उनका रिजल्ट आ गया है तो वह अपना स्कोर्ड कार्ड और अपना नंबर कैसे देखें कि हम किस क्राटेगरी में फर्स्ट स्टेज में पास है या नहीं।Er्स स्टेज में हमारा क्ॵेश्ण का कौनसा का गलत हुआ वह सब चीजे में हम इस पीडियो में पताएंगे की कैसे आप अपना ओया ये मार्ac कैसे डाउनलोड करेंगे उससे आपना मिला लिजेगा की किहना हमारा सही है और आपका कितना मार्क भार आप स्टेज वन क्वालिफाई है या नहीं है तो चलिए बिनादेरी की शुरू करते हैं लेकिन दोस्तों आप हमारे टेक गुरुजी चैनल पर नए हैं तो टेक गुरुजी चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दिजिएगा ताकि कोई भी ग कि हम आपको वीडियो के डिस्रेप स्बास*** देख देंगे वहां से आप लोग इस पर लागिन कर लेगा अब यहां से यह हम इसकी ओम पास्वर्ड तो जो हमारी लॉगईण आईडी है पासवर्ड है आप फाव मभतेश्य समय लॉगई आईडी हो पास्वर्ड बनाए होंगे तुरिसे आप यहां से tapi different कर लंगे डालने के बाद लॉगईण कर लिए अब यहां से इसको करने के बाद यह आपका खुल कर आ गया अब यहां से जो है हम कि एप्लाई वाले पर टच करेंगे कि एप्लाई पर आने के बाद आपको एप्लीकेशन इस्टेटस पर जाना है तो यहां से एप्लीकेशन इस्टेटस पर क्लिक करने के बाद आपका यहां से देखिए रिजल्ट आ गया जहां देखिए नाम इंका है और यहां पर स्टेज 11 का जो है इंका नियुक्त बरापत किया है कितना टोटल परसेंटेज है और क्वालिफाइन विस्टेज misleading की लिए है अब शर्得 doe में इनका टोटल संदूक्र 체त 23 को कि कि यहां से अगर अगर अपना pretty करना से कि हमारा pop Nee कि कि बीुख से कि अगमार कि यहां से जो यह यह पर फर्षट को यह आपका जो कि यह आधा दूसरा इक का है औहर आपका रहेगा और यह master answer की रहेगा तो यहाँ से देख लेते हैं जैसे मालीजे paper first के लिए हमने क्लिक किया तो यहां से दिखिए जैसे इनका paper first का ludzie साशिसर्मा और यहां ने जो अपना फील किया है वसम फिर उसके बाद देखिए यहां से इन्होंने जो है पहला question का area है और तीसरा क्वेस्टन नहीं किया है इनोंने इसके हिसाब से आप अपना जो है यह कंडिडेट का ओयमार्ट सीट है स्टेज वान का अब वही अगर हम स्टेज टू की बात करें अब इसको मिलाने के लिए तो यहां से जो है पेपर सेकेंड का मास्टर यहां से फष्ट का होगे आपना मिला लेंगे और बाकी से मैसे ही है सेकेंड का भी आप डाउनलोड करके देख सकते हैं यह सेकेंड का है यहां लिखा हुआ है अग्रीम एडवांस्टेट वाला तो यह हो गया अब यहां से यह मास्टर वाला भी डाउनलोड करके देख सकते हैं यहीं देखिए मास्टर वयमार सीट है इन्पीचाईल के तरफ से यह जो है इन्होंने जो वयमार सीट और रिजल्ट पब्लिस कर दिया यह काफी अच्छा किया है ताकि सभी बच्चों को पता चल गया कि उनका कितना मार्क है और उन्होंने कहां गलती की पी काफी पारदर्स वह साब करता यहां से लाग नहीं हो पा रहा रहा है कि तो आप लौग इन कैसे करेंगा जैसे आप यहां पर डॉइंप पर टैश कर्रहे solidarity लेकिन आप का da आक्ट सब्सक्तन किका कर या जिसे ऐसे यह ने कि ऑपन हो गया अभीण आप देखिए इनका जो है यह जो है इस्टेज 1 में क्वालिफाई नहीं हो पाएं इस्टेज 2 के लिए इनका टोटल यह डेटा है अब यहां से अगर मालीजी जैसे किसी का नहीं हो पा रहा है तो वह कैसे अपना पासवर्ट harvest और पार्गिट करेंगे तो यह सबसे पहले लॉग इन करेंगे लॉग इन करने के बाद जैसे हमाई लीजिए यहां पर देखी लिख कर आरहा है इनकरेट यूजर नेम और पासवर्ट तो ऐसे कंडीशन में हमें क्या करना है तो सबसे पहले हमें अपने इमेल पर जाना है और इमेल पर जाने के बाद वहां से देखेंगे दो एड्मिट काड डाउनलोड करने के लिए आया था उसी पर आपका यूजर आईडी लिखा हुआ है तो वहां से यूजर आईडी अपले लीजिए और फिर उसके बाद आप एपलाई वाले पर टच कीजिए फिर उसके ब आउसलेंगे फिर उसके बाद जो है सेकेंड में डालेंग कर जो भी आपके यहां से पहले वाले कुण करेंगे तो वहां पर क्या होगा कि आपके एपलाईडी और रिजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक पासवर्ड जाएक एक तरफ से वह पासवर्ड अब आप इस सेकेंड वाले पर रिशिट करने के लिए डालेंगे जैसे दिखाएं आपको तो अब यहां देखिए हमने फस्ट पर क्लिक कर दिया तो यहां पर आ रहा है यूजर आईडी डालने के लिए आप इसमें अपना जैसे पर पासवर्ड चेंज करेंगे तो आपके इमेल पर एक मैसेज जाएगा जहां पर आपको दिया रहेगा कुछ अंगल के पासवर्ड फिर वहां से आप क्या करेंगे इसको टच करेंगे से के वाले को से करने के बाद से मोई यूजर आईडी डेटा बर्थ और इमेल फिर न्यू पासवर्ड जो आप बनाना चाहते हैं जैसे सबसे पहले इसको बनाना अपका जो भी है जैसे क्याप्टल में मालोग ए लिख दिए फिर उसके बाद इसमाल में लिख दीजिए फिर उसके बाद दो अंग दे दीजिए फिर कोई स्पेशल करेक्टर दीजिए अब यहां से इतना करने के बाद आप यहां जो जी है हमारा इसमें जो है जो पासवर्ड आया है इमेल पर वह डाल देंगे फिर यहां पर कैप्चा कोड डालने के बाद क्लिक कर देंगे आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा अब फिर आप अपना जो है लॉग इन निव पासवर्ड से कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट बास में जरूर बताईएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ इसे सेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ऐसे ही वीडियो पाने के लिए तो मिलते हैं दोस्तों अगली के लिए धन्यवाद